वीडियो शुरू करें उससे पहले आप सब लोगों के लिएक सुचना अपसे आप क्राफ्ट मेटेरियल घर बैठे मंगवा सकते हैं इस नंबर पर आप मुझे वाट्सअप कर सकते हैं या फिर डेस्क्रिप्शन में आपको मेरे वाट्सप ग्रूप का लिंक मिल जाएगा वहाँ से आप ग्रूप जोइन करके मेटेरियल ओडर कर सकते हैं जो जो मेटेरियल मैंने अपने वीडियो में यूज किये हैं और भी बहुत तरह का क्राफ्ट मेटेरियल आप घर बैठे मंगवा सकते हैं तो अपसे जो आप यहाँ पर देखते हैं सीखते हैं सेम वैसा बन आप भी पाएंगे और डॉन्ट वर्य बाउड दर क्वालिटी एंड प्राइज़ सो गो फॉर इट और चलिए फिर आज का वीडियो शुरू करते हैं आज के वीडियो में हम इस तरह की हेडबिंड बनाना सीखेंगे उसके लिए सबसे पहले यह फ्यूजिंग का पीश मैंने लिया है और यह दो रुपे का कोईन है तो इसका हमें सर्कल ड्रो करना है और सर्कल से थोड़ा सा ज़्यादा हमें यह जो है फ्यूजिंग का पीश कट करना है क्योंकि यह थोड़ा कड़ा होता है इसलिए हमने यह लिया आप कोई मोटा कपड़ा भी ले सकते हैं इस पर हम ग्लू लगाएंगे और वेलवेट है यह रेट कलर का उस पर हम इसे चिपका देंगे और उसके बाद सर्कल के ही साइज में इसे हम वेलवेट को इस तरह से कट कर लेंगे तो यह इस तरह का रेट कलर का सर्कल हमारे पास रहेगा उसके बाद यह लेस है हमारे पास यह जो है जोईंट है तो इस तरह से इसके जो बीच के थ्रेड्स है यह हम कट कर देंगे और इसे जो है हमें इसे सर्कल के गुमाना ह है चारों तरफ सरकल पर लपेटना है हमेंसे किनारे से हम शुरू करेंगे और इस तरह से लपेटते हुए हम इसे सेंटर में खतम करेंगे दो तिन लेयर इसकी आ जाएगी इस तरह से इस तरह से जो है दो तिन लेयर इसकी बन जाएगी एक्स्ट्रा जो लेस है उसे हम कट कर देंगे और यहां पर जो इनके बीच में गेप रह गया है उसके लिए हम क्या करेंगे इस तरह से सिंगल सिंगल इसके पीसे कट कर लेंगे और इन्हें जो है बीच पीच में जहां पर जगय है क्योंकि हम इसे फ्लायर टाइप का बनाना चाहते हैं तो यह गेप नहीं रखना चाहते इस तरह से जहां जहां पर खाली जगय हमें दिख रही है वहां वहां पर हम इसे इस तरह से चिपका देंगे बीच बीच में से लेते हुए तो 5 पीस है हमारे पास जितना आपका गेप रह जाए 5 या 6 पीस उतने आप इसे चिपका सकते हैं इस तरह से उसके बाद यह फोम का फ्लार है हमारे पास रेट कलर का इसे हम इसके सेंटर में लगा देंगे इस तरह से इसे हम एक बार साइड रखेंगे ये एक प्लेन ब्लेक कलर का हेड़ बेंड हमने लिया है और रेड कलर का वूल यहां टिप पर इसके माफ किजिए मैं ठीक से दिखा नहीं पाई सेंटर में हेडबेंड लेकर यहां टिप पर हमें इसे लपेट ना है वूल को सबसे पहले और उसके बाद थोड़े थोड़े गेप से इस तरह से हमें इस पर हेडबेंड पर जो है यह थ्रेड को आप एकर का फ्रेड भी ले सकते या फिर फूल ले सकते हैं जो कि इजी ली अवेलेबल होती है सब चके इस cima से इसे हम पर लपेट देंगे और यहां पर किनारे पर फिर से हम इसे अच्छी तरह से पर कर देंगे किनारे पर अच्छी पीक करना बहुत ज़रूरी है यहां से यह नहीं खुलना चाहिए सहिसे हम उपर से भी ग्लू की कोटिंग कर देंगे और जो थ्रेड बराबर नहीं है उन्हें आप इस तरह से बाद में ठीक कर सकते हैं इस तरह से उसके बाद जो फ्लार हमने बनाया उसके लिए यह एक पीस मैंने कट किया है इसे जो हम यहां इसके निचे में हेड बेन का जो निचे का साइड होता है जो हेड को टच करता है वहां पर हमने इसे चिपकाया है और इस पर यहां पर ग्लू लगाकर हम इसके उपर जो हमने फ्लार बनाया है इस तरह से देखिए इस तरह से हम इसे चिपका देंगे दो सेकंड के लिए से होल्ड करके रखें ताकि अच्छी तरह से ड्राइ हो जाए ग्लू बहुत जिल्दी ड्राइ हो जाता है और यहां पर जो है किनारों पर भी अच्छी तरह से थोड़ा ज्यादा ग्लू डाल कर हम इसे fix कर देंगे दोनों किनारों पर थोड़ा ज्यादा glue डाल कर ताकि ये टेड़ा मेड़ा ना हो center में रहे और निकले ना इस तरह से headband हमारा ready है I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा अगर आपके कोई doubts और suggestions है तो please comment box में लिखे चैनल को subscribe करना ना भूले और वीडियो को like जरूर कीजिए Bye Bye